हेलो दोस्तो, नमस्कार, ऐसे हम किसी चैनल में मैं आप सबी लोग का दिल से बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ, दोस्तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले दो स्टॉक से रिलेटेड, ये दो स्टॉक कल की दिन के लिए बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट रहने वाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले जरू किना चाहूँगा, अगर सम किसी चैनल में फर्स्ट टाम विजिट क्या होगा, तो सब्सक्राइब करके रख लेना, बेल आइकन को हिट करके रख लेना, ऐसे इंट्रेस्टिंग वीडियो आप लोग को देखने के लेते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर कल के दिन से रिलेटेड कोई इंपोर्टन स्टॉक रहेगा, तो डेफिनेटली वीपरो यह रहने वाला है, क्योंकि आप सब लोग पता है, वीपरो की कल बोर्ड मिटिंग वापस कंटीनी होते हैं, देखने को मिलेगा है, और वहाँ वीपरो की जो बोर्ड है, वो बाइबैक से रिलेटेड, शायद से कोई तो अनॉंचमेंट कर सकता है, इसलिए मैंने कहा कि यह हिला, पूरा बाजार को हिला सकता है, और ऐसा क्यों अगर बाइबैक, अगर कोई बड़ा बाइबैक आता है, टेंडर वाला, जैसे कि हम लोग की हिसाब से, एक्सपेक्टेशन की हिसाब से, अगर नहीं लाते है, तो डेफिनेटली बाजार का मूड खराब हो जाएगा, और शायद से हम लोगों को कर्रेक्शन भी देखने को मिल सकता है, तो इसलिए मैंने का कि यह जो न्यूज है, वो बहुत ही जबरदस पॉजिव ह हो सकती है, तो इसलिए हम लोगों को यहाँ पर देखना है, कि विप्रो कल किस तरीके सा परफॉर्मस यहाँ पर दे सकता है, 1200 विप्रो है सबसे पहला स्टॉक है, इसी से रिलेटेड कल चर्चा है, यहाँ पर रहने वाली है, उसी के साथ साथ आप सब लोगों पता है, विप्रो के कौटर टू के अर्निंग, इससे रिलेटेड भी बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन रखी जारी है, अगर हम लो आओ, शायद से मैं जब अपलोड कर दू विडियो तब विप्रो के रिजल्ट आ सकते है, तो इसलिए यह सारी चीज़े ने आप लोगों ने कंसिडर करने चाहिए, तो विप्रो के रिजल्ट अभी तक नहीं मिले, तो यह हम लोग कह सकते है, बहुत ही चिंता का विशय है और रिजल्ट अगर कुछ पोस्पॉन ऐसा है, अगर कुछ हो जाता है, तो यह विप्रो के लिए शायद से बुरी खबर हो सकते है, अभी तक फिलाल कोई भी अपडेट नहीं मिला है, तो आप लोगों ने सोने से पहले एक बार ज़रूर BAC के ऑफिशल वेबसेट पे जाक और यहाँ पे बताए जारे हैं कि विप्रो अपने quarter two के number के साथ साथ, मतलब quarter two के number शायद से इनके बहुत अच्छे आ सकते हैं और उसी के साथ साथ buyback का भी बहुत एक अच्छा announcement यहाँ पे शायद से कर सकता है, विप्रो की balance sheet में अपनों को दिखा चुका बहुत ही fundamentally strong balance sheet ह results हो, cash हो, बहुत ही company के पास इसका कोई भी कमतरता नहीं है, bonus की बात करें, तो 14 बार इस company ने bonus दे दिया है, और इस वक शायद से buyback के हिसाब से यह अपने shareholder को वापस माला माल कर सकता है, अभी buyback कितने price पे आएगा, इसी के उपर सभी लोगों के यहाँ पे नजरे रहने वाली है, और उसी के साथ-साथ, विपरो के जो quarter two के numbers के और, उनके जो guidelines क्या है, उसके उपर सभी लोगों के निगाये रहने वाली है, तो दोस्तों विपरो से related कल बहुत ही जादा important दिन है, तो इसके उपर आप लोगों ने focus ज़रूर रखना है, दोस्तों उसके बाद 14 तारीक को Infosys अपने number पेश करने वाला है, तो शायद से विपरो अगर कोई बड़ी announcement कर दे, तो कल 13 तारीक को result के पहले ही Infosys में भी हम लोगों को शायद से कुछ बड़ा moment होते वे देखने को मिल सकता है, यहापर उमीदे रखे जारी कि Infosys भी कुछ अच्छा corporate announcement यहाप पेशायद से कर दे, तो definitely हम लोग कह सकते Infosys में भी तेजी देखने को मिल सकते है, result के मामले में बता जारा है कि यह TCS से भी बेतर number पेश कर सकता है, तो इसलिए शायद से जो लोग बहुत ही aggressively trading करते हैं, वो शायद से एक दिन पहले ही यहापे Infosys में चाहे तो buying करके रख आप सभी लोग को पता है, आप लोग चाहो तो अपने ही portfolio को आप देख सकते हो, so दोस्तों Infosys से related एक अच्छी news भी हम लोग को देखने को मिली है, आप सभी लोग पता है American company को Infosys ने हाले में खरी दाता, और एक American company को Infosys ने इससे पहले भी खरी दाता, जिसका नम है Caledoscope, आप सभी लोग को इससे related मेंने वीडियो भी बनाया था, अभी अभी 28 मिनिट यहापे हो चुके है, और बता जा रहे है कि Infosys ने जो acquisition था, US-based जो firm थी Caledoscope, वो जो acquisition का process है, उसको 100% complete कर लिया है, so Infosys आप देख सकते हैं क्या acquisition दना दन करते जा रहे हैं, जो कि प्रतीत करत है कि इस company का performance कितना अच्छा है, company के पास cash बहुत ही जाद है, और ऐसे माहल में, जहापे जो struggling company है, उनको acquire करना, यह smart investment, मतलब हम लोग कह सकते हैं, एक management का निशानी ज़रूर होता है, उसे के साथ साथ यह भी आप लोग को बता है कि Infosys ने हाली में, American और एक company 915 करोड में खरेदी थी, जिसका नाम था, आप लोग देख सकते है, blue icon, जो यह सारी चीजे बताता है कि Infosys में हम लोग को शायद से कुछ ना कुछ बड़ा धमा का होते हुए देखनी को मिल सकते है, हलाकि मैं वापस कहना चाओंगा, यह कोई guarantee नहीं क्योंकि corporate action किसी भी chart pattern के उपर, आ आप लोग को दिखाना चाओंगा, बहुत important है दिस्तो, यह देख लेना, यह मैं कहा पर आ गया हूँ, यह result calendar के उपर है, यह सारे result है company के, ठीक है, अभी आप देख सकते हैं यहापे 12 तरीक, 12 तरीक विप्रो का नाम यहापे लिखा गया है, यहापे जो board meeting है दो दीन चलने buyback के आ जाता है, तो इसमें भी कोई बड़ी shocking वाली बात नहीं हो सकती, तो यह चीज आप लोगोंने जरू consider करनी चाहिए, आप देख सकते हैं, दो बार dates यहापे लिखे गए, आप लोग देख सकते हैं, विप्रो 12 तरीक को भी है, और विप्रो यहापे 13 तरीक को भी है, अभी तक कोई announcement नहीं है, तो इसलिए हम लोग कह सकते हैं, कल 13 तरीक को आप लोगोंने विप्रो पे quarter 2 के result भी देखनी चाहिए, और प्लस buyback भी देखना चाहिए, और उसी के साथ-साथ कल 13 तरीक इसमें तो busy रहने ही वाला है, बड़ साथ में अगर आप लोग देखोगे, तो 14 को यहाँ पर infosys के number है, तो अगर कोई अच्छी news आ जाती है, तो 13 तरीक को infosys के उपर भी नजर जरूर रख लिना, क्योंकि सबी का जो camera रहेगा, वो विप्रो के और बढ़ सकता है, तो यह कहना चाहूंगा, यह दो stocks बहुत ही fundamental strong है, निसी में हम लोग को अच्छी क तो अच्छे ही है, बट उसी के साथ साथ एक और एक चोटा stock है, जिसको usually हम लोग नजर अंदाज करते हैं, हाला कि title में भी मैंने नजर अंदाज ही किया है, बट आप लोग को दिखाना चाहूंगा, आपके सामने ही है, Tata Alexis, यह दोस्तों यह भी 14 तारीक को ही number पेश करेग तो कल का दिन अगर में यहाँ पे बात करूँ, तो विपरो के साथ साथ, मतलब विपरो के quarter two के earning के साथ साथ, उसी के साथ साथ, buyback के साथ साथ, यहाँ पे बड़ा धमाका हो सकता है, और उसके बाद हम लोग यहाँ यहाँ पे Infosys के भी अच्छे खासे, कुछ ना कुछ positive announcement आ सकती है, इसके होप में भी Infosys में भी अच्छी खासी तेजी आ सकती है, दुस्तों मैं हमेशा आप लोग को बताता हूँ, मैं हमेशा एक long term investor हूँ, आप सभी retail investor की भी भलाई चाता हूँ, इसलिए मैं हमेशा आप लोग को long term की बाते आपे बताता हूँ, तो short term में कोई लोग expect कर रहें कुछ XYZ अगर हो जगया, कोई dent लग गया, नीचे गिरावट हो गई, so long term में कुछ damage नहीं होते, आप लोगों ने देखा ही कि शेर 500-500 तक आ चुके थे, बाद में अभी 1100 तक जा चुके, so long term में अगर आप जितना focus करोगे, उतना आप लोग का portfolio भी safe इसलिए कहना चाहूंगा बहुत सर लोग जो नीचे सवाल पूछते, सर आप confidently बोलते हो long, मतलब किसी शेर में अच्छा होगा, next दिन में देखते, बहुत ही अच्छी तरीके से वो भागता है, L&T Infotech आपने कहा था, आज भी भाग गया, शायद से हम लोग trading कर लेते तो अ सब से विप्रो, एंड Infosys ये दो स्टोक है, एंड टाटा इलक्सी इसके उपर भी, आप लोग ने अगर थोड़ा सा नजर लग लिया, तो अच्छी बात हो सकती है, आयो बाशा करते हो दोस्तों, ये जो major वीडियो था, आप लोगो पसंद दया होगा, तो ज़रू लाइक